बच्चे दाने में गांट हो गया था चार-फास साल से उन्होंने 45 mm की ट्यूमर अंडासाय में हुआ है यह बताया और डाक्टर साहिवा ने बोला कि यह बिना आप्रसन के क्यूर नहीं हो सकता पूरी तरह से पता दिया है कि आपके जो अंडासाय में जो ट्यूमर था वो पूरी तरह से साफ हो चुका है दोस्तों कि आज चालिस दिन में एक माता की पेट कटके से बज गया एक माता के अंदर से प्यूमर साफ हो गया सारा यहां कि तरफ से एक जबाद लिए कर फिर आया हूँ दोस्तों आज हम एक भांजी से यह जानते हैं कि आज उनको कुछ प्रावलोंब था जिसे हम उनने कि जवाने जानता है की प्रावल्म किया था आपको प्रावलों किया आप नाम क्या है निरमला सूनी जान नाइ हो गया था आपको चार पॉस साल से तो इतने दिन से बहुत कर ले रहे तेबलेट खा कर अधाई न smt महना में दो बार किमार दो जाता था महसूस करते थे टेबलेट खाले दर जाता तो अभी इसका टेस्ट आप कप कराया है कहा पे कराया है अच्छा यह मेरे को रिपोर्ट बता रहे थे आप यह ट्रीपाटी डाग्लसिस सारंगड में इन्होंने चेक कराया था तारीक है 17-5-2019 को जिसमें उन्होंने 45 mm की ट्यूमर अंडासै तुआ है यह बताया और डाक्टर साहिबा ने बोला कि यह बिना आप्रसंट के क्यूर नहीं हो सकता इन्होंने चुकी इनके पती राजेंद्र शुनी जी और उन्होंने कौन सी दवा आपके आपको दिया था राजेंद्र जाने गानाटाब्स और अपने संजीनी में मार्टी मेडम से वहां चेकप करवाया थे तब से इनको मेंस का फूटराफ्रम होता था एक दिन पहले दर्द को जाता था दर्द डेली होता था लेकिन बार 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 बोलूंगी तो मत अच्छा नहीं लगेगा बती उते बोर के बताती नहीं थे लेकिन अब दर्द बहुत जाद बुए तो फिर इसको हम लोग अपना रिपोर्ट लिए तो मेडम ने उसको बताए कि 45 जेम का प्यूमार है बेटा अरे तो 22 से कोशिश करती हूं कि किलियर हो जाए नहीं तो फिर आप्रेशन जवरी है आप्रेशन करना ही पड़ेगा ऐसे बोले आपके गुरी जी के आसे बात से आज है ना कि मैं सिर्फ गया डाग दिया और उसी इक बात है कि एक हक्ता में हुनका दर्द पूरा खतम हो गय था और आज खुद डाक्टर रिपोर्ट आज करवा है यह आज ही का है यह आज का रिपोर्ट है 286 2019 का इस रिपोर्ट को आप बाके जो अंड़ाइक़ में जो ट्यूमर था कूरी तरह सकूर हो चुका है पूरी तरह सिसमी और पूरी तरह से साफ हो चुपा है और उनको पूंधायत दिया है कि आप टॉक को यह भिप्स और बहुंकर दोर्स हमारी चाह की प्रोडॉक्त कर रिया के रुखा बहुत अच्छा बताया उन्होंने तो दोस्तों हिस ये वैंस्ट हमकर कुए प benefited tulee हो आपरेशन होता राजेन जी तो कम से कम कितना खर्चा होता कम से कम 30-35,000 रुपर करता वालग बात है उसके अंदर में कोई अंग का कोई भाग जो है तुगड़ा होता शरीव के अंदर में दूसरे परकार की प्रोब्लम आ सकती थी आज बीना आपरेशन के बीना कोई प्रोब ेजित दे रहें लोगों के जिन्दगी को स्वस्था करने काम कर रहा है और संजीव कुमार से जिन्हों ने याव है और वहल तनकि है इतने बहत्रीन दवा हमारे सामने में प्रस्तुत किया और और जो भी दूगा लोगों को एक नंबर कर दूगा भले पैसा ज़्यादा लोगा उनका यह रहता है और यहीं रिजट है दोस्तों कि आज 40 दिन में एक माता की पेट करते से बज गया एक माता के अंदर से टीवर सा हो गया तो मैं पुना हमारे टीम के तरफ से सारगड रायगड के टीम के तरफ से एस लूपियस को पुना धन्यवाद करना चाहता हूं और धन्यवाद थैंक यू अ मैं पिल दोग जड़ करेंग लन्यवी को आश से एस दो डった तर बाल साम थ्ट थैंक यूज को गया घाओ शन्यवा थ्याओ यू ITE yEM के वे